प्यारे बच्चों, आपके COUNSELLING की डेट आ गई बहुत इंतजार के बाद, और उसके बाद आप बहुत सारे बच्चों के फोन मैसेज आ रहे हैं कि सर ऑल इंडिया COUNSELLING कराएँ कि नहीं। प्यारे बच्चों, आपको ऑल इंडिया COUNSELLING जरूर करानी चाहिए। क्यों करानी चाहिए? क्योंकि 2020 के कंपैरिजन में 2021 का कट ऑफ लो जाएगा। ये कट ऑफ क्यों लो जाएगा, हम आपको विद रीजन बच्चों एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि 2020 में सेकेंड राउंड की COUNSELLING के बाद किस नंबर और किस रैंक पे कॉलेज मिला था। तो बच्चों ऑल इंडिया से सेकेंड राउंड में 611 नंबर तक मिला था और रैंक थी 15,038, ये कैटेगरी थी जनरल। अगर बच्चों हम लोग एससी कैटेगरी की बात करें तो 507 नंबर पे मिला था और रैंक थी 81,121 और कैटेगरी थी एससी। और बच्चों इसी तरह से 488, 96,759 कैटेगरी थी बच्चों एसटी। एक बच्चों हम कम जाएगी मेरिट, इसमें कोई दो राय नहीं, कट ऑफ लो जाएगा, इसमें भी कोई दो राय नहीं। मैंने आपको एक वीडियो बनाया था मार्क्स वर्सेज रैंक, और मैंने प्रेडिक्ट किया था कि 597 पे करीब 20,000 रैंक आएगी। आप वीडियो को देख भी सकते हैं। प्यारे बच्चों, अब हम लोग देख लेते हैं कि कौन-कौन से रीजन है जिसकी वजह से कट ऑफ लो जाएगा और आपको ऑल इंडिया की COUNSELLING जरूर करानी चाहिए। ये बेटा फैक्ट्स एंड रीजंस है। पहला है बेटा चेंज इन COUNSELLING पैटर्न। आपको बच्चों अच्छे से पता है कि पहले ये पहले केवल दो राउंड होते थे ऑल इंडिया में और जो सीट बचती थी वो स्टेट को दी जाती थी। अब ये COUNSELLING आपकी चार राउंड में होगी। तो 2020 में क्या हुआ था, दो राउंड के बाद दो टू जीरो नाइन सेवन, दो हजार, two thousand ninety seven seats state को दी गई थी। अब ये ऑल इंडिया से फिल की जाएँगी तो ये करीब करीब दो नंबर का डिफरेंस जरूर क्रिएट करेंगे। इसी तरह से बच्चों जो सेकेंड रीजन है वो इस बार मेरिट लो गई है 2020 के कंपैरिजन में। आप जानते हैं कि 599 पे जो रैंक थी वो 20,000 थी, इस बार बेटा 597 पे 20,000 रैंक है, तो दो नंबर तो ये रिड्यूस हो गए। अब बेटा तीसरा रीजन बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तीसरा रीजन क्या है बच्चों, सीट बढ़ गई है करीब 5500, जिसमें बेटा 3000 सीट गवर्नमेंट कॉलेज की बढ़ी है, 2500 सीट्स किसकी बढ़ी है बच्चों, प्राइवेट कॉलेज की। तो अगर 3000 में हम लोग 15% ले लें तो ये करीब हो जाएगी 500 सीट। तो 500 सीट का बढ़ना, मेरिट का लो जाना और दो राउंड के बजाय चार राउंड की COUNSELLING जो सीट स्टेट को दे दी जाती थी अब वो नहीं दी जाएगी। ये सब मेरिट को कम से कम 6 से 8 नंबर जरूर कम करेंगे सारी कैटेगरी में। अब हम लोग देख लेते हैं कैटेगरी वाइज क्या होना चाहिए। बच्चों ये प्रेडिक्शन है, आसपास होगा, लेकिन ये प्रेडिक्शन बहुत ज्यादा रॉन्ग नहीं होगा। तो बच्चों ये जो 15,038 रैंक तक कॉलेज मिला था ये 17,000 या 17,500 हो सकता है।
611 नंबर पे जो कॉलेज मिला था, ये 600 से लेके 603 तक आपको कॉलेज मिल सकता है जनरल कैटेगरी में। OBC EWS में ये मेरिट लो जाएगी, क्योंकि जो ईडब्ल्यूएस का 10 परसेंट और ओबीसी का रिजर्वेशन जो भी है, उसकी वजह से मेरिट लो जाएगी। तो पिछली बार जनरल की मेरिट के बराबर करीब करीब OBC EWS गया था, इस बार OBC EWS की मेरिट कम जाएगी। एससी कैटेगरी की अगर बात करें बच्चों तो इक्यासी हजार एक सौ इक्कीस रैंक और 507 नंबर पे कॉलेज मिला था। और इस बार बच्चों ये हो सकता है 495 500 या हो सकता है 490 प्लस पे आपको कॉलेज मिल जाए। एसटी कैटेगरी में बच्चों 96,759 पे मिला था, इस बार हो सकता है कि एक लाख बीस हजार तक मिल जाए। और ये 488 पे मिला था, ये हो सकता है 470 प्लस मार्क्स तक आपको मिल जाए या 475 पे। तो बच्चों ये अनुमान है कितना कम जाएगा, हो सकता है एक दो नंबर का अंतर हो, लेकिन ये समझ लीजिए कि ऑल इंडिया का कट ऑफ जरूर लो जाएगा, इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं। मैंने आपको रीजंस बता दिए। आप सब बच्चों के क्वेश्चन थे, सर all India counselling कराएं कि नहीं, जरूर कराइए। आप सबके मैसेज थे, इसलिए बच्चों ये मैंने वीडियो बनाया आपके लिए। इसके पहले मैंने जो प्रेडिक्शन किया था उसको भी जरा हमारे चैनल पे देखिएगा और अपनी COUNSELLING की पूरी तैयारी कर लीजिए। और भी इस तरह के किसी वीडियो की जरूरत हो जरूर बताइए। आप सबको बच्चों बेस्ट ऑफ लक जो COUNSELLING कराने जा रहे हैं, उम्मीद है आपको अच्छा कॉलेज मिलेगा, कोई लापरवाही नहीं करिएगा और आप एक अच्छा डॉक्टर बनकर देश और समाज की सेवा करेंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। Thank you so much बच्चों फॉर योर ब्राइट फ्यूचर। अगर आपको लगता है किसी और वीडियो की जरूरत है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए, जरूर आपके लिए वीडियो बना के देंगे। Thank you so much बच्चों। जय हिंद, जय भारत।